दोस्तो आज हम आपको बोलीवूड की मशूर अबनेत्री माधरी दिख्षित के साथ हुए ऐसे दो किस्सों के बारे में बताएंगे जिने सुनकर आप भी श्रम से पानी पानी हो जाएंगे और आपको भी बोलीवूड से नफरत हो जाएगी लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दें कि माधरी दिख्षित ने कई सुपरेड फिल्मों में काम किया है माधरी पदमश्री भी हैं एक बहतरिन कलाकार से बढ़कर वह एक बहतरिन इंसान हैं एक समय ऐसा भी था जब उन्हें एक फिल्म में काम करने के लिए महिला कलाकार के तोर पर सबसे ज्यादा पैसे मिलते थे बीबी सी की एक रिपोर्ट के मुताबिक शुरू शुरू में बिना मेकप के माधरी खूबसूरत नहीं दिखती थी मेकप आर्टिस्ट पंडरी जूकर बताती हैं कि सुभाज गई ने कर्मा फिल्म के एक गाने के लिए माधरी दिख्षित को लिय पाई नहीं देता सुभाज गई ने कहा कि तुम इसकी सिफारिष इसलिए कर रही हो क्योंकि यह तुम्हारे महराश्टर की है तब आर्टिस्ट पंडरी जूकर ने सुभाज से आधे घंटे का समय मांगा जब पंडरी जूकर ने माधरी का मेकप किया और सुभाज के सामने पेश किया तो शुभाज गई हैरान रहे गई माधरी को देखते ही उन्होंने कर्मा फिल्म का वो गाना हटा दिया और अपनी अगली फिल्म में उन्होंने माधरी दिक्षित को लेड हिरोईन का किर्दार दे दिया अमीर खान के साथ दिल सल्मान खान के साथ हम आपके हैं कौन तो शारुक खान के साथ दिल तो पागल है जैसी कामया फिल्म में दे चुकी माधु दिख्षित ने अपने समय के तमाम बड़े एक्टरस के साथ काम किया है मधुबाला की तुलना कई बार माधुद के साथ की गई माधुद दिक्षित भी अपने तुलना मधुबाला से होने पर खु़ को धन्य मानती है तो दोस्तों चलिए सबसे पहले बात करते हैं उस घटना की जिसने माधुरी दिख्षित को पूरे बोलिवूड में मूँ दिखाने के लाइक नहीं छोड़ा था जी हाँ दोस्तो यहाँ बात है माधुरी दिख्षित की एक फिल्म के दोरान जब वह एक्टर विनोध खन्ना के साथ फिल्म की शूटिंग पर रही थी उसी दोरान उन्हें एक ऐसा सीन करना पड़ा जिसके बाद वह एक दम से डर गई थी और कुछ समय तक चुक चाफ ही बैटी रही थी क्योंकि उन्हें फिल्म की शूटिंग के दोरान ही विनोध खन्ना की नियक में कुछ खराबी नजर आ रही थी और वह शूट को एक बार में ही खतम करना चाहती थी लेकिन डारेक्टर के कहने पर उन्हें वह सीन बार बार शूट करना पड़ा जिसके बाद वह काफी ऐसा हैज महसूस कर रही थी माधरी का कहना था कि विनोध खन्ना उस वक्त शूटिंग का नाजज पैदा उठा रहे थे और उन्हें के कहने पर डारेक्टर ने यह सीन फिल्म में रखा और बार बार रिटेक करवाया खबरों की माने तो शुटिंग के बाद जब विनोद खन्ना माधुरी के पास बात करने के लिए गए तो उन्होंने विनोद को डाटते हुए उनसे दूर रहने के लिए कह दिया था गोर तलब है कि इसी सीन के कान विनोद कन्ना और माधुरी के भी खटास पैदा हो गए और उन्होंने दुबारा उनके साथ कोई भी फिल्म नहीं की आईए अब बात करते हैं माधुरी दिक्षित के दूसरे स्वना किस्से के बारे में दोस्तों हिंदी सिनेमा को सो साल से जादा का समय भी चुका है सिनेमा के इतिहास में अंगिनत ऐसे किस्से हैं जिने जानकर आज भी हैरानी होती है इनी मेंसे एक किस्सा है माधुरी दिक्षित का जब वे एक रेप सीन से डर गई थी जी हां उनके रॉंक्टे खड़े हो गए थे बॉलिवूर्ड की धगदग गर्ल माधुरी दिक्षित 1989 में फिल्म प्रे परतिग्या में नजर आई थी और इसी फिल्म के एक रेप सीन के मामले में वो बूरी तरह से सहम गई थी आखिर मामला क्या था चलिए बताते हैं दरसल बात चल रही है फिल्म प्रेम प्रतिग्या के बारे में साल 1989 में इस फिल्म के लीड रोल में माधुरी दिक्षित के अलावा मितुन चक्रवर्ती, विनोद महरा और विलन के रूमें रंजीत थे जब विलन के रोमें रंजीत हैं तो आप समझी गए होंगे कि माधुरी का डरना भी जायजी था ये फिल्म सूपर हिट रही थी, इसी फिल्म में माधुरी दिक्षित के साथ एक रेफ सीन फिल्माया गया था माधुरी दिक्षित को जब डारेक्टर ने इसके बारे में बताया तो वह सहम गई हालां कि कहानी के मताबिक रेफ सीन की जुरूत भी थी और माधुरी इसके लिए तयार भी थी, वैसे रंजीत की छवी एक खुंकार विलन की थी और माधुरी समझ नहीं पा रही थी कि कैसे होगा ये सीन जब सीन शूट होना शुरू हुआ तो माधुरी दिक्षित दरी हुई थी और उन्होंने विलन रंजीत को ये कहकर अलग कर दिया कि मुझे हाथ मत लगाना मेडिया रिपोर्ट्स की माने तो रंजीत ने उस सीन में माधुरी के साथ जबरस्ती की थी और वो तै की गई स्क्रिप्ट के हिसाब से कुछ ज़्यादा ही रेक्ट कर गए थी रंजीत काफी हावी हो गए थे और वो अपना आपक हो चुके थे जिसकी वैसे माधुरी दिक्षित को पुरी ताकत के साथ उने खुछ से अलग करना पड़ा और ऐसा दावा किया जाता है कि इस दोरान माधुरी ने रंजीत के हाथ पर काट भी लिया था तब जाकर वो दूर हटे असी के दशक किये गटना आज भी माधुरी दिक्षित को डराती है वो ऐसा दोर था जब माधुरी ने फिल्म इंडिस्ट्री में सही से अपनी जगह भी नहीं बनाई थी